जितनी आदा उतनी वफा एक मजर प्यार से देख लो फिर से जिन्दा कर दो तुम ही ले दिल खेले हेलो माई यूटू फैमिली आप सभी का रचना ओफिसियल व्लॉग में एक बर फिर से स्वागत है नमस्कार श्रस्रीय का लाधा तो आप लोग कैसी है आपको इस टेप बाइस टेप मैं मेकप करना सिखाऊंगी जो नए विगनर से उनके लिए तो बहुत है और इस वीडियो में वनली पिंक मेकप टूटोरियो लोगा जैसा कि आप देख सकते हैं वाइप पिंक कलर का आउट है विडिबने में वियर किया है और पिंक कलर का यह मैक अटन के लिए हो प्रेस करें ताकि हमारे आने वादे वीडियो का नौटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पूंच DM मैंत शर्या करें तो चले हैं इस वीडियो में हम अपना यह पिंक फूटोरियल स्टे वाई स्ट्रि जाले बाई मैंए dime को दिखाते हैं यह नई सबसे पाएमर यूज करेंगे प्राइमर की जगा ऐलोवेरा जल लगाइब नहीं है तो एलोवेला जयल अपैस के फ्प्लाइबना ताकि हमारा मेक अप लॉंग लास्टिक एंड फ्लो लेस लूग देफरेंच देख सकते हैं हम अपने फेज पे और नेक अरण एलो वेरा जेल अप्लाई कर लेंगे अब जुआए का यह मोस्चु राइजर अप्लाई करेंगे फ्रेंड ताकि हमारा मेक अप बहुत ही अच्छ हर लोग क्रियेट कर पाए फ्रेंट्स देख सकते हैं हम अपने मेकप सौरी हम अपना यह मौस्यूराइजर अपलाई कर रहे हैं देख सकते हैं अब हम अपना फांडेशन अपलाई करेंगे फांडेशन लगाने के लिए प्रोसेस पहले हाथों पे लेकर उसे फिंगर टिप से अपने face पे dab dab करके लगाए फ्रंट देख सकते हैं अब हमें वीडियो में dab dab करके हम अपने face के around अपना foundation अप्लाई कर रहे हैं और इसको हम mix and match करेंगी वो भी beauty blender की help से तो चलिए हम अपना makeup dab dab करके mix and match कर लेते हैं ताकि हमारा makeup जो है एक high coverage look दे, concealer लगा के अपने dark circle, dark spot को अच्छे से hide कर देंगे तो देख सकते हम concealer लगा के dab dab करके उसको mix कर लिया ताकि हमारा dark spots, dark circle दिखे ना तो देख सकते हम उसे भी mix कर लिया है और कितना ही प्यारा look आ रहा है अब हम अपने nose को contour करेंगे ताकि हमारा nose fluffy and slim and trim दिखे फ्रेंड देख सकते हैं हम अपने nose को contour कर लिया है, cheekbone को contour कर लिया है, contour करने से हमारा face होता है, वो slim सा दिखता है आए एक अच्छा look आता है, front देख सकते हैं forehead के around हम contour कर रहे हैं अब उसको beauty blender की help से ही हम इसको blend कर रहे हैं, front देख सकते हैं nose के round cheek के bone और inner corner पे देख सकते हैं mix blend कर रहे हैं, front देख सकते हैं हमारा ये contour अच्छे से blend हो गया और अपने face पे जो foundation लगा था उनको हम लॉक कर रहे हैं, front देख सकते हैं compact powder या loose powder की help से हम अपने foundation को अच्छे से लग कर रहे हैं ताकि हमारा एक high coverage look लगे, ताकि देखने के बाद लोग कहें कि हाँ ये makeup good हुआ है अब हमने nose को light color shirt से हमने उसे highlight कर दिया, अब हम अपना eye makeup करेंगे देख सकते हैं, ये हमारा makeup है pink shade makeup, पूरा pink makeup tutorial है तो हम अपने eyes पे ही pink eye shadow use करेंगे, देख सकते हैं हम अपने eye lid पे pink shade का eye shadow apply कर रहे है high coverage का pink shade और थोड़ा सा dark pink shade से हम eye lid के circle को अच्छे से blend कर रहे है क्रिश्लाइन जो है, देख सकते हैं हमारा क्रिश्लाइन जो दिख रहा है, उसको हम dark pink shade से उसको blend करेंगे और inner corner पे golden color pink shade, sorry, yellow shade का वो eye lid पे eye shadow लगाएंगे, देख सकते हैं, कितना ही अच्छा look आया है थोड़ा सा इसे complete करके दिखाते हैं, friends की कितना ही अच्छा look का आया है, अब हम दूसरे eyes को भी complete करके आ गया है देख सकते हैं, कितना ही प्यारा eye shadow लगाएंगे, अब हम अपना blush लगाएंगे, वो भी pink shade का ही blush apply करेंगे, friends अपने cheekbone पे, क्योंकि हमारा pink makeup tutorial है, तो सारा pink, pink होने वाला है देख सकते हैं, हम अपने cheekbone पे pink blush लगा लिया है, अपने nose पे थोड़ा सा pink shade लगा ले तक हमारा pinky pinky face दिखे देख सकते हैं, हमने अपना blush लगा लिया है, friends कितना ही अच्छा लग रहा है, तो चलिए, अब हम अपना आगे का process complete करते हैं, जो भी बचा है अब हम अपना lipstick ये pink shade ही लगाएंगे, अपलाई करेंगे, लिप liner pink shade कर नहीं था, इसलिए हमने direct lipstick ही अपलाई कर लिया कई layer हमने इसको लगाए, ताकि हमारा ये pink shade है, जो dark दिखे, देख सकते हैं, friends कितना ही प्यारा lipstick shade है ये pink color का कितना ही अच्छा look आ रहा है, हमारे skin tone में बहुत अच्छा mix हो रहा है, अब हम अपने eyebrows को fill कर लेंगे, friend, eyebrows की help से, आपको पताईए, मैं अपने eyebrows को brush की help से ही fix करती है, तो eyeshadow, black eyeshadow से हम mix कर लेते हैं, या काजल की help से, अपने eyebrows को set कर लेते हैं, यह देख सकते हैं, कुछ process complete हो चुके, eyeliner बचा है, उसको भी हम complete कर लेते हैं, wing eyeliner के साथ, eye makeup अपना complete कर लेंगे, wing eyeliner के साथ, friends, क्योंकि यह हमारा pink set है, देख सकते हैं, हम थोड़ा broad eyeliner apply कर रहे हैं, देख सकते हैं, विंग आई-लाइनर के साथ हमने कितना ही प्यारा आई-लाइनर अप्लाई किया है तो आपको अपना ये फाइनल आई-लाइनर देखा देते हैं ताकि आई-मेकप समझ में आए देख सकते हैं कितना ही अच्छा विंग आई-लाइनर के साथ ब्रॉड आई-लाइनर के साथ हमारा आई लाइनर अप्लाई हुआ है बहुत ही अच्छा लग रहा है तो अगर बंक को एक। बन को माॉथ कर लेते हैं फरंस थोड़ा यह प्रोसस बचा हुआ है है इसको हाइलाइट करना बहुत ही जरूर है अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें फैमिली फ्रेंड में शेयर करें और सब्सक्राइब करें देख सकते हैं हमारा यह हाइलाइट हो चुका है मैं अपना फाइनल लुक अभी क्रियेट करके दिखा देने वाली फ्रे सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे बैबाई इंजाए दा वीडियो